नमस्कार मैं हूँ वैभवनाच शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आप अभी तक कुमारे हैं आपकी शादी नहीं हुई है और विवाहित हैं और आप चाहते हैं कि नए साल में आपका व बहुत हद तक संभावना रहेगी चांस अधिक से अधिक रहेंगे कि आपके विवाह में जो बाधा जो विग्न आ रहा है किसी भी कारण से आ रहा हो किसी के परिवार वाले नहीं मानते किसी का योग संयोग नहीं बनता किसी को अच्छी लड़की नहीं मिलती किसी को अच् बजेंगी ये उपाय आपको बहुत अच्छा लाब देंगे अब बात कर लेते हैं मीन राशी की मीन राशी के जिन जातकों के विवा में किसी भी कारण से विगना रहा हो तो उनको क्या उपाय करना चाहिए जिन से उनका विवा का जो विगन है वो दूर हो और जल्दी से जल खिलाएं साग पालक कित्यादी खिलाएं तो आपको फायदा मिलता है पुरुशों को जो मीन राशी के लड़के हैं जिनके विवा में विगन हैं उनको भी यही उपाय करना चाहिए साथ ही साथ आपको भगवान गणेश का नियमित दर्शन पूजन करना चाहिए घर के आस को हरी वस्तुओं का दान आपके लिए बहुत आवश्यक है लड़कों के लिए ऐसा करने से आपके विवा में आ रहे हैं विवन बाधा जो हैं वो बहुत चमतकारी रूप से दूर होते हैं परिवार वाले नहीं मान रहे हैं वो मान जाते हैं अच्छी लड़की अच्छे लड़के का योग नहीं बनता है लड़के लड़कें के लिए तो वो मिल जाता है कुण्डियां मिलने लगती हैं आप जीवन जो है दामपत्य जीवन बहुत सुख के साथ व्यतीत कर सकते हैं तो मित्रों देवियों और सजनों ये तो बात रही आपकी राशी के अनुसार कौ विवार के लोग राजी खुशी मान जाएं आपके विवा में आ रही बाधा को दूर करके आपका विवा हो जाए इसके लिए ये सारे उपाए जो हैं ये आपकी राशी के नुसार ही मैंने विशेश रूप से बताएं हैं इसके अलावा यदि आपकी जन्म कुंडली अगर मा चाहिए उसके कारण से भी विवा में विगन आता है अगर कुंडली में पित्र दोश या कालसर्प दोश है सूर्य चंद्रमा का कोई ग्रहन दोश बन रहा है तो उसकी भी शांती अगर आप करा लेते हैं सही तरीके से विदिविदान के साथ वैदिक तरीके से तो आपके विवा की जो बाधा है वो दूर होती है और सिर्फ बाधा ही नहीं दूर होती है आप अपनी मैरिड लाइफ का अच्छा लाब ले पाते क्योंकि अक्सर क्या होता है लोग शादी तो जल्दी बाजी में कर लेते हैं कुंडली में अगर ऐसे दोश रह जाएं उनकी आप शा साती के साथ संयोंग हो गया तो ये कुंडली विचार करवा करके इन दोशों को दूर करके ही आपको लाब लेना चाहिए हमारे शास्त्रों में कुछ विशेश मंत्र भी बताए गए हैं लड़कों के विवा में आ रही बाधा को दूर करने के लिए भी और कन्याओं की लड को कौन सा मंत्र करना चाहिए ये मंत्र है कान्याओं को सुख सोभाग की प्राप्ति होती है दामपत्य जीवन वह आपका सुखपूर्वग बीटता है इससे और आपको आरोग्यता की प्राप्ति होती है आप खुप्सूरत होते हैं क्योंकि इसमें रूप अंदेही जय मांगागा गया देष्वरी नदगोप सुतम देवी पतिम में कुरुते नमः जिन लड़कियों के जिन कन्याओं के विवा में विगन हो इन दोनों मंत्रों का 108-108 नियमित रूप से आप जाप और प्रयोग करें तो आपको बहुत अच्छा लाब मिलता है इसके बाद हमारे शास्त्रों में दुरगाश अप्तशती में पुरुषों के लिए भी विशेश मंत्र ऐसा नहीं कि पुरुषों को छोड़ दिया गया लड़कों के अगर विवा में विगन आ रहा है तो उसके लिए भी मंत्र है पत्नी मनोर्माम देहिं मनोवृत्ता नुसारणिम तारणिम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद भवाम ये मंत्र का जाप लड़के करते हैं जिनके विवा में विगन हो बाधा हो तो वो देवी से मांगते हैं कि पत्नी मनोर्माम देहिं मुझे पसंद आने वाली मनोर्मा प वाधा है तारणिम दुर्ग संसारस्य ये संसार की जो कठिनाईयां है उससे वो मुझे तारदे उससे मुझे हल्प मिले और मैं इस समस्याओं से पार हो सकूँ और मुझे मेरे कुल का जो है वो उद्धार करे तारणिम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोध भवाम मेरे परिवा से आप देवी की प्राफना अराधना करके लड़कों को भी नियमत इस मंत्र का एक सो आठ बार नियमित रूप से जाप करना चाहिए जब आपके विवाब में बाधा रही हो इसके लावा भगवान शिव की पूजा शिव परिवार की पूजा ग्रिहस्त देवता हैं भगवा लड़कों के लिए सूर्य का बली होना विवा के लिए बहुत आवश्यक होता है तो अगर कोई लड़का आता है हम लोगों के पास की विवा नहीं हो रहा है तो सबसे पहले सूर्य देवता को अर्ग देना उसको अगर कुंडली में सूर्य अच्छा है तो माने के पहना दे होता है अगर किसी को आप कुंडली दिखा सकते हो विवा में बहुत जादा बादा हो उमर बहुत जादा हो रही हो तो सब्तमेश पर अगर किसी अशुब ग्रह की दृष्टी है सब्तमेश में कहीं अशुब योग बन रहा है उस ग्रह की शांति कराईए सब्तमेश का रत्न कर लेने से भी विवा में आ रही बाधाओं से मुक्ति पाई जा सकती है तो मित्रों आशा करता हूँ कि ये छोटे-छोटे उपाई और टोटके आपको बहुत पसंद आते होंगे आप सभी से आग रहे कि जब भी आप मेरे वीडियो देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए इसी शुपकावना के साथ की नए वर्ष में आपका दामपत्य जीवन सुख में हो जाए आपको दामपत्य सुख की प्राप्ती हो मुझे आग्या दीजिए और देखते रहेगे मेरा यूट्यूब चैनल वैपबन नमस्कार जटिल समस्या हो या भाग्ये बाधा हो व्यापार नौक्री शादी की समस्या करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुख का भाग्ये अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जहनमाना और विश्वस्तिय नाप आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने, प्रतिष्ठे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बीडी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा, व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर इमेल करें sharma.webhub at the rate gbill.com पर